Dosto Aaj ki is video में हम comparison करेंगे Vivo T two Pro smartphone को Oppo Reno ten smartphone के साथ में। और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन्स की डिस्प्ले की। तो आपको बता दूं कि दोनों फोन्स के अंदर हमें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D plus curved AMOLED display दी गई है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। यानी कि दोस्तों डिस्प्ले यहाँ पर भाई कंटेंट वॉचिंग के हिसाब से ना दोनों स्मार्टफोन की एकदम बढ़िया वाली है, क्योंकि दोनों फोन्स के अंदर हमें एमोलेड पैनल मिल रहा है। भाई अच्छी बात है, एकदम बढ़िया वाली कंटेंट वॉचिंग आपको करवा देगा। और दोस्तों अगर आपको कर्व डिस्प्ले के हिसाब से भी स्मार्टफोन लेना ना भाई कि देखने में लगे हाँ यार कोई प्रीमियम फोन आपने हाथ में पकड़ रखा है, तब तो आप इन दोनों में से किसी की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि दोनों फोन यहाँ पर कर्व डिस्प्ले के साथ में आ रहे हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर हम बात करें तो वीवो का phone out of the box Android thirteen के साथ में आता है, जो कि फनटच थर्टीन पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो का फोन भी out of the box Android thirteen के साथ में आता है, जो कि कलर ओएस थर्टीन पॉइंट वन पर बेस्ड है। यानी कि दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन बढ़िया है, क्योंकि दोनों फोन हमें out of the box Android thirteen के साथ में मिल रहे हैं, भी अच्छी बात है। लेकिन यार जो दोनों फोन्स की यू आई है इनका क्या करें यार, क्योंकि ब्लोटवेयर तो आपको दोनों के अंदर ही मिल जाएंगे, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। और चिपसेट की अगर हम बात करें तो वीवो के अंदर हमें Dimensity seventy two hundred five G chipset दिया गया है, जो कि फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के अंदर हमें Dimensity seven zero five zero five G chipset दिया गया है, जो कि सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और आपको बता दूं दोस्तों ये जो दोनों चिपसेट है ना भाई, डे टू डे परफॉर्मेंस और गेमिंग के मामले में एकदम बढ़िया है। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आपको एकदम ही बढ़िया वाली गेमिंग करनी है ना भाई, तब आप यहाँ पर डेफिनेटली वीवो की तरफ ही जरूर से जाइए, क्योंकि इस फोन के अंदर हमें डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड मिल रहा है, जो कि भाई बढ़िया चिपसेट है और बढ़िया वाली गेमिंग आपको करवा देगा। और एंटूटू स्कोर की अगर हम बात करें तो वीवो फोन का आता है सात लाख पच्चीस हजार के करीब, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो फोन का आता है पांच लाख तीस हजार के करीब। इसलिए दोस्तों अगर आपको बढ़िया एंटूटू स्कोर भी चाहिए ना भाई, तब भी आप यहाँ पर वीवो की तरफ ही जरूर से जाइए। इन्होंने तो लगता है कॉस्ट कटिंग करी है यहाँ पर भी। और दोस्तों अगर आप इन दोनों फोन्स में से किसी वाले के बाय करना चाहते हैं ना, तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाकर आप इन्हें बाय कर सकते हैं। और अब बारी आती है भाई बैक कैमरा सेटअप की, तो वीवो के बैक में हमें ड्यूअल कैमरा का सेटअप दिया गया है, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के बैक में हमें ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है। और सबसे पहले हम बात करेंगे वीवो की, तो इस फोन का मेन कैमरा चौसठ मेगापिक्सल का, डेप्थ कैमरा है दो मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो फोन का मेन कैमरा चौसठ मेगापिक्सल का, टेलीफोटो कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का, और जो अल्ट्रा वाइड कैमरा वो है आठ मेगापिक्सल का। और आपको बता दूं दोस्तों दोनों फोन्स का जो मेन कैमरा ना भाई बढ़िया फोटोज आपकी क्लिक कर देगा, उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन स्टिल दोस्तों अगर आपको टेलीफोटो कैमरा भी चाहिए और अल्ट्रा वाइड कैमरा भी चाहिए, तब आप यहाँ पर डेफिनेटली ओप्पो की तरफ ही जरूर से जाइए, क्योंकि सही में यार इसका जो कैमरा सेटअप है ना भाई बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है, जो कि बढ़िया वाली फोटोज आपकी क्लिक कर देगा। कैमरा सैंपल्स आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख ही पा रहे हैं। और मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग आप दोनों फोन्स के बैक कैमरा से फोर के तक कर सकते हैं, लेकिन वीडियो स्टेबलाइजेशन में यहाँ पर फर्क है, क्योंकि वीवो का phone O I S plus E I S technology को सपोर्ट करता है, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो का फोन सिर्फ ई I S technology को ही सपोर्ट करता है।
यार तैंतीस हजार का फोन है फिर भी हमें ई I S का सपोर्ट मिल रहा है। कॉस्ट कटिंग यहाँ पर ओप्पो वालों ने भर भर के करी है। इसलिए दोस्तों अगर आपको बढ़िया स्टेबल वीडियो बनानी है ना भाई, डेफिनेटली आप यहाँ पर वीवो की तरफ ही जरूर से जाइए। फ्रंट कैमरा की अगर हम बात करें तो वीवो के फ्रंट में हमें सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के फ्रंट में हमें बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और आपको बता दूं दोस्तों, सेल्फी लवर के हिसाब से यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन बढ़िया है, लेकिन स्टिल यार बढ़िया डिटेलिंग कैप्चर करनी है तो डेफिनेटली ओप्पो की तरफ ही जरूर से जाइए। और मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स के फ्रंट कैमरा से आप मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अब बारी आती है भाई बैटरी डिपार्टमेंट की, तो वीवो फोन यहाँ पर छियालीस सौ एम ए एच की बैटरी के साथ में आता है जो कि छियासठ वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के अंदर हमें पांच हजार एम ए एच की बड़ी बैटरी दी गई है जो कि सतासठ वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। देखिए दोस्तों, अगर आपको बड़ी बैटरी चाहिए ना भाई, डेफिनेटली आप ओप्पो की तरफ ही जरूर से जाइए। और नेटवर्क कनेक्टिविटी की अगर हम बात करें तो दोनों फोन यहाँ पर फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में आते हैं। और साथ ही दोस्तों three point five M M jack हमें दोनों फोन्स में से किसी में भी नहीं दिया गया। और अगर हम बात करें यहाँ स्पीकर्स की तो वीवो फोन यहाँ पर सिर्फ सिंगल स्पीकर के ही साथ में आता है, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो फोन स्टीरियो स्पीकर्स के साथ में आता है। और सिक्योरिटी के लिए हमें दोनों फोन्स के अंदर under display fingerprint sensor plus face unlock भी देखने को मिल जाता है। और अब लास्ट में हम बात करते हैं दोनों फोन्स की प्राइसिंग की, तो आपको बता दूं कि वीवो फोन के आठ प्लस दो सौ छप्पन जीबी वेरिएंट के अप्रोक्स प्राइसिंग है पच्चीस हजार पे, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो फोन के आठ प्लस दो सौ छप्पन जीबी वेरिएंट की प्राइसिंग है तैंतीस हजार पे। और अगर मैं यहाँ पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं ना भाई इन दोनों स्मार्टफोन के लिए, तो देखिए दोस्तों अगर आपका बजट है पच्चीस हजार रुपए तक का और उसमें अगर आपको ओवरऑल बढ़िया स्मार्टफोन चाहिए ना भाई, तब आप यहाँ पर डेफिनेटली वीवो की तरफ ही जरूर से जाइए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ दोस्तों अगर आपको मेन रिक्वायरमेंट टेलीफोटो कैमरा की है, साथ ही बड़ी बैटरी चाहिए, तब आप यहाँ पर डेफिनेटली ओप्पो की तरफ ही जरूर से जाइए। तो बस दोस्तों यही थे मेरे कुछ ऑनेस्ट ओपिनियंस इन दोनों स्मार्टफोन्स के लिए।